प्रातना पूरी नहोंने के दसकारण, आलिलुया यह लास्वत्था कैसा आक और आपका प्रातना आते आपने आपको पॉइंस भटायते वह पॉइंस आपने अपने जिवन से निकाले हालुया फ्रेंस अलॉट एमेन आपको समझ आए कि हमारी प्रातना क्यों पूरी नहीं हो मर्कुस 11 का 24 पढ़िए मर्कुस 11 का 24 कहता है कि जब भी तु प्रात्रा कर तो ये विश्वास करके तेरी प्रात्रा पूरी होंगी Amen Hallelujah इसलिए मैं तुम से कहता हूँ कि जो कुछ तुम प्रात्रा करके मांगो तो प्रतिती कर लो कि तुमें मिल गया जो भी तुम प्रात्रा करके मांगोगे प्रात्रा बोलिये प्रात्रा एक साथ बोलिये प्रात्रा बोलिये प्रात्रा इस प्रात्रा के हतियार को अपना बना लीजिए आपको कुछ भी प्राबलम है घुटने वाई ये प्रात्रा करिए आपको समझे नहीं आ रहा कि मेरे जीवन में मैं अपनी चाल कैसे चलूँ प्रात्रा करिए घर से कहीं भी आपको जाना है प्रात्रा करिए घर आना है आने के बाद प्रात्रा करिए प्रात्ना एक अपना ऐसा हत्यार बना लिजे बिना प्रात्ना के हम नहीं चलेंगे एक कदम भी हम मैं बिना प्रात्ना के नहीं चलूँगा अपनी ये हैबिट बना लिजे जिस तरीके से सांस लेते हैं उस तरीके से आप प्रात्ना करिए इसलिए वो कहता है कि जब भी तुम प्रात्रा करो तो यह प्रतीदी कर लो कि जो मैं मांग रहा हूं वो मुझे मिलेगा यहीं कि बाइबल प्रात्रा के बारे में हमें क्या सिखाती है कि जब भी हम प्रात्रा करेंगे तो हमें यह प्रतीती करनी है कि जो मैंने मुख से निकला है वो परमेश्वर तक पहुंचा है और वो मुझे मिलेगा लेकिन फिर भी नहीं मिल रहा है हमने पिछले वचन में देखा कि यह शाया 69 का एक और दो में क्या लिखा हुआ कि ना तो परमेश्वर बहरा है ना उसके कार नहीं उसके हाथ छोटे हैं वो देख भी सकता सुन भी सकता है उसके हाथ भी लंबे वह आपको देखता भी प्रात्रा करते हुए तो फिर भी प्रात्रा पूरी क्यों नहीं हो रही है क्यों नहीं हो रही है प्रात्रा आपकी पूरी हमने पिछले सब्ता देखा था पांच पॉइंट्स हमने देखे थे वह मैं रिपीट करूंगा शॉट में जो आप समझ जाएंगे उसके वाद में अगले पॉइंट्स पर जाऊंगा जो हम चाहते हैं उसे मांगने की बजाए संगर्श करते हैं इसलिए हमारी प्रात्रा पू कующ डरते हैं व अपनी ताकत को दिखाना चाहते हैं हम संगर्श करते हैं आप रात्रा नहीं करते हैं capsule इसलिए हमारी पूरी है पूरी नहीं होती वाइबल कहती है कि हमfang हर जगह हर कदम पे हर दिन हमें पर मेश्वर से सम्मंद बनाना है और पर मेश़र को उच्छा उठाना मैं आच्छा काम खुद नहीं कर सकता हूं ये कहना सीख लीजेश अगर आफ ये कहते हैं कि मैंने किया है आप गलत है इक आज ये काम मैंने किया है और देखो मैंने कैसे अब बर्बर किया आप गलत को है आप महसूस करिए आप दीन बनिए अगर आप दीन नहीं है परमिश्र आपको उच्छा नहीं उठाएगा याद करिए अगर आप परमिश्र के सामने घमन्ड करेंगे तो आप कुछ नहीं पाएंगे तो कि आप परमेश्र की द्रिश्टी में कुछ भी नहीं है आपके इस बुद्धी किसकी है परमेश्र की शक्ती किसकी है परमेश्र की आपको मौका कौन दे रहा है परमेश्र आपको लोगों से मिलवा कौन रहा है परमेश्र आप क्या है मैं क्या हूँ अगर मैं छोटा सा काम कर लेता हूँ तो ये परमेशर की किरपा है इसलिए वो कहता है कि जो हम चाहते हैं उसे मागने की बजाए संघर्ष करते हैं अपने आपको अपनी इगो को सटिस्वाई करने के लिए इसलिए हमारी प्रात्राइं पूरी नहीं होती है दूसरा हम स्वार्थ की भावनाओं से मांगते हैं हाललुया हम स्वार्थ की भावनाओं से मांगते हैं हमारी प्रात्राओं में स्वार्थ है बाइबल कहती है परमेशर को पता है तेरे मांगने से पहले परमेशर जानता है कि तेरे मन में क्या है हालेलुया अपना मन दिखाए यह अगर आपको धरन दिया था कि किस तरीके से मनना जब परमिशन ने डाला निर्गमा सोला का चार तो परमिशन ने क्या कहा था तुम आज की रोटी लो कि कई ने कल की रोटी उठाने की कोशिश की और कई ने उठाया भी लेकिन वो स्रड अगर आप छोटे में विश्वास योग नहीं है तो आपको बड़ा अशीश नहीं मिलेगा यादे आपको अगर आप छोटे में अशीश नहीं है अगर आप छोटे में विश्वास योग नहीं है तो आपको बड़ा नहीं मिलेगा तो दूसरा क्या है कि हम में स्वार्थ है तीसरा क्या है कि हम प आप करते हैं और मांगते हैं परमिश्ण ने आपको पाप रहीत किया है पापों से मुक्त किया है ताकि आप जब मांगे तो आपका अधार पवित्र हो पाप ना हो जूट ना हो धोका ना हो आप किसी के बारे में गलत मत सोचिए आप अपने इंक्रिमेंट के लिए आप यह मार करें परमिश्ण देख लिए एक राकेश भी है जिसको मिलने वारा इंक्रिमेंट एक मैं भी हूँ परमिश्ण देख लिए वो उसका काम ना हो मेरा हो जाए नहीं अ कि हाल्यूया हमें पाप से अलग होना है पवित्रता का आशीश अगर आपके अंदर है तो परमिश्य आपकी प्रात्रा ओं सुनेगा चौता हम नियर्धन की चीक के लिए बहरे बनते हैं अगर कोई आपके लिए आपके लिए काम कर रहा है अगर कोई आपके साथ काम कर रहा है और अगर आप उसकी मुसीबतों को उसके दुख को नहीं देखते हैं तो परमिशर आपकी प्रात्राओं को नहीं सुनेगा आप अपना पेट तो भर रहे हैं लेकिन जो आपके साथ जुड़ा हुआ है जो आपके अंदर काम कर रहा है अगर आप उसके पेट को नहीं देख रहे हैं उसकी चीक को नहीं सुन रहे हैं उसकी पुकार को नहीं सुन रहे हैं तो परमिशर आपकी पुकार को नहीं सुनेगा और होता है कई बार हम दूसरों की पुकार को नहीं सुनता क्योंकि बाइबल कहती है कि अगर आप किसी निर्धन की चीख को नहीं सुनते हैं तो परमेश्वर आपकी प्रात्राओं को नहीं सुनेगा पांच्वां परमेश्वर के पवित्र जनों का विरोध करते हैं कियूंकि पर्मेश्ण ने आपके सामने जो अगवे रखे हैं, जो पास्टर रखे हैं, जो परमेश्ण की दास रखें, क्यूं रखें? क्योंकि permission उनके द्वारा आप से बात करना चाहता है Hallelujah जहां भी आप रहें एक भरुसा करें अपने past one पर विश्वास करें पासवान के लिए प्रात्रा करें क्योंकि पासवान बिना स्वार्थ के आपके लिए प्रात्रा करता है इसलिए कई बार होता है हम एगो में आकर अपने पास्वान का विलोद करने लगते हैं उसको जूटा कहते हैं उसको गरत साबित करने की कोशिश करते हैं और वाइबल कहती है कि ये परमेशर बरदाश नहीं करता है इमेन इसलिए वो शराप आपके उपर आता है इसलिए निर्गमन बारा कातीन का कहता है कि जो तुझे आशीश देगा उसे मैं आशीश दूँगा जो तुझे शराप देगा उसे मैं शराप दूँगा इबराहिम की वंश का याजक जो आपका पास्वान है अगर आप उसे शराप देंगे तो आपको शराप मिलेगा अगर आप उसके लिए अच्छा नहीं सोचेंगे तो आपके लिए भी अच्छा नहीं सोचा जाएगा ये वचन कहता है अललिया छटा जिससे हम आज शुरू करने हैं हम परमेश्र के नियमों को जानते हुए भी उसकी अवग्या करते हुए हैं उसको इगनोर करते हैं हम जानते कि परमेश्र ने क्या कहा है हम जानते कि परमेश्र क्या चाहता है इशु मसी के पवित्र समार्थी नाम में इशु मसी के बलिदान के द्वारा परमेश्र ने हमें पवित्र किया है, इशु बसी आपके जीवन में काम करना चाहता है, इशु बसी आपको उच्छा उठाना चाहता है, प्रेस अलॉट, उसने अपना बलिदान करके आपको नियम दिये हैं, आपको बताया है कि आपको किस तरीके से जीना है, लेकिन अगर हम जानते हुए कि वैवस्ता क्या कहती है, हम vigilते हुए कि साब हमें जीना इस तरीके से है, हमें अपना जीवन इस तरीके से गुजारना है, और अगर आप नहीं गुजारते हैं, त्यों पर्मेश्र आपकी प्रातना नहीं सुन्ता है अन्य जाती जो है ना वो आपके वो तब भी अच्छी है क्योंकि वो जानती नहीं प्रभू को इसलिए पहला करूंतियन 4 का 17 क्या कहता है पहला पत्रस सौरी पहला पत्रस 4 का 17 फिर्स पीटर 4.17 क्योंकि वो समय आप पहुंचा है कि पहले परमेश्र के लोगों का न्याएं किया जाए जबकि न्याएं का आरंब हम ही से होगा तो उनका क्या होगा उनका क्या अंत होगा जो परमेश्र के सुसमाचार को नहीं जानते बंद करिए बंद करिए आवाज बंद करिए ब्लीज स्विच आफ कर दीजे क्या वचन कहता है कि नियाए किस से होगा हमी से होगा क्योंकि हम जानते हैं आप जानते हैं कि परमिशन ने आपके जीवन में काम किया आप जानते हैं बाइबल किया है आप जानते हैं कि मुझे चर्च जाना चाहिए आप जानते हैं कि मुझे दया आनी चाहिए आप जानते हैं कि मुझे दर्श्वान देना चाहिए और फिर भी आप नहीं दे रहे हैं परमिशल आपकी प्राथरां को नहीं सुनेगा एक आद्मी नहीं जानता है चलेगा, आप जानते हुए भी अगर उसको अवग्या करते हैं उसको इंग्नोर करते हैं, ने ने, ओके टीक है, चैश नहीं बगने जायेंगें, फ्रातरा ने ने बले अबी दर्शांच अभी नहीं, नहीं, क्या लिखा हुआ है, हम परमश्र को नियुमों को जानते हुए भी अगर हम उसको अवग्या करते हैं उसको इग्नोर करते हैं तो परमिश्वर हमारी प्रात्रों को नहीं सुनता है परमिश्वर से हमारा सम्मंद दूट जाता है अलेलुया दूसरा हम शमाना करने वाली आत्मा रखते हैं मती 18 21-35 कितने विश्वास करते हैं कि आपके पापों की ख्षमा आपको मिल चुकी है जितने भी पाप आपने किये थे उन सब की ख्षमा आपको मिल चुकी है कितने विश्वास करते हैं ओडिया के प्रमेशों ने जितने भी आपने पाप किये थे उन सब के लिए आपको शमा कर दिया है लेकिन बाइबल क्या कहती है यहां पर क्या कहती है कि हम शमा ना करने वाली आतमा रखते हैं इसलिए हमारी प्रात्ना सुनी नहीं जाती है मैं आपको द्रिश्चान्थ से बताऊंगा मती 18.21 से आपको बहन पढ़ेंगी उससे पहले मैं आपको बताऊं यह द्रिश्चान्थ है कि एक आदमी था जिसका कम से कम 10 करोड का कर्जा था कितना था? सब लोग बोलिए 10 करोड सब लोग करें 10 करोड मिली जाएं तो अच्छा है ना 10 करोड का कर्जा था मालिजे मैं उधारन दे नहीं 10 करोड का कर्जा था और उसके बास ने उसको बुलाया कि भई पैसे दे? उसने गा सर नहीं है सर बिकुल पैसा नहीं है I'm sorry सर कबसे तू बोल रहा है 10 करोड ते रहा पर है भई तू दे नहीं रहा पैसा कहता नहीं सर मैं अब दूँगा दूँगा लेकिन अभी नहीं है सर अभी के लिए थोड़ा समय दीजिए माफ करिए तो जो उसका मालिक है उसको रहम आगे उसको अबरहम है उसने कहा चलो ठीकर कितना इसका दस करोड चल तूझे माफ करता हूँ दस करोड आपके माफ हो गए कितने माफ हो गए दस करोर ओrices मेन दस करोर माफ वो आदमी जिसके दस करोर माफ हुए थे वो बहार निकला दर बार से और उसको वो एक दोस मिल गिया जिसको उसने 500 रुपे दिये थे कितने दिये थे 500 रुपे उस आदमी ने उसको 500 नहीं दिया कहता लाँ 500 मिले जिसका 10 करोड माफ हुआ था उसने 500 रुपे वाले आदमी को रोक लिया मेरा 500 रुपे थे कहता सर I'm sorry नहीं है ब्रदर मैं आपको दूँगा जब जैसे उसने विंती की थी वैसे इसने की जैसे नहीं नहीं मुझे 500 रुपे दे जो उसने का नहीं है उसने बुलाया इसको जेल में डालिये अब और जबते कि 500 रुपे ना दे दे इसको जेल में रखो तो उसके जो संगीश आती थे उन्होंने उसके बॉस को बताया कि साब आपने इसका 10 करोड माफ कर दिया 10 करोड आपने माफ कर दिया और ये अपने दोसका 500 रुपे माफ नहीं कर पाया हलेलिया अब देखिए और उसके स्वामी ने क्रोड में आकर उसे दंड देने वालों के हाथ में सौब दिया कि जब तक वो सब कर्स भर ना दे तब तक उनके हाथ में रहे इसी प्रकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को भाई को मन से शमा न करोगे कैसा करेगा समजे कुछ अगर आप धरती पर किसी को मन से पाफ नहीं करेंगे मन से अगर आपने किसी का एक पाफ भी माफ नहीं किया तो जितने भी परमेशों ने आपके 10 करोड पाफ माफ किए है ना वो सारे पाफ आपके उपर आजाएंगे वचन कहता है मैं नहीं कहना हूं नहीं समझें दुबारा समझाओं इसी प्रकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को मन से शमाना करेगा तो मेरा पती जो मेरा पिता जो स्वर्ग में है तुमसे भी वैसा ही करेगा अगर आपने किसी को क्योंकि परमेश्वर ने आपके हजारों पापों को माफ किया है आपने जो छोटे बड़े पाप किया है आप गिनिया आप गिन नहीं सकते कि आपने कितने पाप किया है आप गिंती भूल जाएंगे आपने इतने पाप किया है और कोई पापों को याद क गरते करते आपको शरम भी आगे कि help मैंने पिए DO कि लेकिन वचलंब क्या कहता है कि जो पाप पर मेश्वर ने आपको माफ किए वह ब्हुल चुका है कि लेकिन अगर आपने इस कि चुटा सा पाप भी माफ नहीं किया आपने किसी को मन से एक शमा नहीं किया एक बर क्या होता है आपने उपर से शमा कर देंगे ओके दिया मैं आपको माफ किया लेकिन अंदर ये अंदर आप उसके लिए नफरत रखते हैं नो मन से अगर आपने पाफ नहीं किया तो वियात करिए परमेश्वर ने जितने आपके पाप माफ किया है न वो सारे पाप आपके उपर आ जाएंगे इसलिए न्याय करो खुद का रोज खुद का न्याय करो रोज खुद को जाचो कि मैं कहां गलत हूं और अगर गलत है घुट्टे टेक कर माफी मांगो आज इस समय धर्ती पर आप परमेश्व से माफी मांगेंगे उसका अनुगर है आपको चंगा मिल जाएगी आपको माफी मिल जाएगी लेकिन वहां पर नहीं मिलेगी याद रखना इसको मजाक मत समझना इसलिए जिसके अंदर शमा ना करने की आत्मा है बाइबल कहती है कि आपकी प्रात्ना नहीं सुनी जाएंगी अगर आपकी प्रात्ना नहीं सुनी जा रही है बहुत दिनों से आप अपने आपको जाचिए यह दस पॉइंट्स है कि कौन से पॉइंट्स मेरे अंदर है क्यों मेरी प्रात्ना नहीं सुनी जा रही है क्या परमिश्व कठोर है या परमिश्व सुनता नहीं है और फिर अपने आप से सवाल करिए आठ का बत्यस, रोमियो आठ का बत्यस इसको पढ़कर समझिए कि जो पर्मेश्वर हमें अपने एकलोते पुत्र के द्वारा शुद्द कर सकता है रोमियो आठ का बत्यस जिसने अपने निच पुत्रों को भी न रख छोड़ा परन्तु उसे हम सब के लिए दे दिया वो उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों न देगा इमेन सोचिए अपने आप से अगर आपकी इच्छाएं पूरी नहीं हो रही हैं तो उससे कहिए कि मेरे अंदर क्या कमी है क्यों? क्योंकि जिसने अपने एक लोटेप पुत्र का बल्यदान आपके लिए कर दिया वो आपकी प्रात्रा क्यों नहीं पूरी कर रहा है? वो आपकी प्रात्रा क्यों नहीं पूरी कर रहा है? क्योंकि आप उसके अनुसार चल नहीं रहे हैं क्योंकि शमा ना करने की आत्मा आपके अंदर है आपको आप उसके नियम को जानते उसके अनुसार चल नहीं रहे है आप में पाप लिप्त है आप निर्धनों की चीक को नहीं सुन रहे है आप परमेश्ण के दासों की उलाना कर रहे हैं, मजाग कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं इमेन, चाचिए अपने आपको आठवा, हम में विश्वास की कमी है हम में क्या है? विश्वास की कमी है, इसलिए हमारी प्रात्राइ सुननी पूरी नहीं होती हम ये तो विश्वास करते हैं कि इसलिए हमारे लिए मरा लेकिन उतना ही रखते हैं बस हमारा विश्वास, हमें विश्वास करना नहीं आता है यहानना चेगार शेका 47 यहानना चेका 47 647 मैं तुमसे सच-सच कहता हूं कि जो कई विश्वास करता है अनंतर जीवन उसी का है कितने विश्वास करते है इश्व मसी पर बोलिये मैं विश्वास करता हूँ कि अनन्त जीवन मेरा है हलेलुया आप विश्वास करते हैं कि अनन्त जीवन मेरा है प्रिज लोट अभी दूसरा वचन साथ का अरतिस यहन्ना साथ का अरतिस जौन 7.38 जो मुझ पर विश्वास करेगा जैसा पवित्र साश्र में आया है उसके रिदय में से जीवन के जल की नदिया बह निकलेगी जीवन के जल की नदिया बह निकलेगी कितने विश्वास करते हैं कि आपके अंदर से जल की नदिया बह निकलेगी निकल रही हैं, आप समझते हैं उसका मतलब, हाथ ऐसे मत उठाओ, आपके हिर्दय से जीवन के सोते फूट पड़ेंगे, जो कोई विश्वास करेगा, क्या पूट रहें? क्या पूट रहे हैं क्योंकि आपका विश्वास वहां तक है कि जो को विश्वास करेगा वो अनन्त काल का जीवन पाएगा बस जो विश्वास करेगा उसके हिर्दै से परमेश्र के सोते पूट पड़ेंगे इमेन परमेश्वर की आत्मा आपके द्वारा दिखनी चाहिए क्या दिखती है क्या दिखती है अभी तीसरा वचन यहन्ना 14 का बारा जॉन 14, 12 मैं तुम से सच सच कहता हूँ कि जो मुझ पर विश्वास रखता है ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा कितने विश्वास करते है कोई हाथ नहीं उठाएगा है नहीं जो काम इश्व मुझ ने की आप करेंगे आप कर सकते है बाइवल तो कहती है उसके लिए वो जीवन जीना पड़ेगा ये बचन किसके मुख से निकला है हलो मेरे देखी आप आपका विश्वास नहीं है आप अपने बच्चे को स्कूल भेजते हैं कि पहली दूसरी क्लास के लिए भेजते है कि फर्दर स्टडी के लिए पिएजडी तक किसके लिए भेजते है आपका मकसद क्या है बच्चे को स्कूल भेजने का कि मेरा बच्चा सब पढ़ाई लिखाई कर ले बस पढ़ ले और लिख ले ये मकसद है आपका या मेरा बच्चा घ्यान पाए आप लोग कलीसिया की कख्षा में आप पहली किलास में हैं और वहीं पर आप इस थे रहे मैं विश्वास करता हूं कि परमेश्वर कि जो विश्वास करता है अनंतकाल का जीवन उसका है बस आप इसी विश्वास में बैठे हुए यह जो कह रहा है फर में इस चौदा का 12 मैं तुम्सेविश्वास करता हूं जो मुझपर विश्वास करे गा वो जो काम मैं करता हूं से बड़े करेगा तालियां बजयाना आप जानते हैं लेकिन ये वच्छ dal innaat कुम नहीं काम हो रहा है इसहीं कर आ Кон s कि आप इस सुपसे पर विश्वास नहीं हुआ हैं अ यहां कैसे कर सकता हुए इशू == हो प्यूंदें हुद और गुए घृबाल है पता क्यों नहीं कर सकते आप इर्मिया 29 का 13 तुम मुझे ढूंडोगे और पाओगे भी क्योंकि तुम अपने संपूर्ण मन से मेरे पास आओगे इमेन तुम मुझे ढूंडोगे और पाओगे भी ध्यान से समझे क्योंकि तुम अपने संपूर्ण मन से मेरे पास आओगे कित जो इशू कहता है उससे बड़े-बड़े काम आप क्यों नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आप संपूर मन से नहीं आ रहे हैं आपका मन तो संजार में अपनी नौकरी में अपने धन्दे पा रहे है वचन कहता है कि तुम मुझे ढूंड़ोगे और पाओगे भी कब जब तुम संपूर मन से मेरे पास आओगे हलो इसलिए आप में विश्वास की कमी है आपका विश्वास कमजोर है और अगर आपका विश्वास कमजोर है इसलिए आपके प्रातना हैं पूरी नहीं हो रहे हैं परने परमिशन ने आपको कहां पहुँचाया है इशू मसी बाइ लुखना चाहता है वो कहता है अगर तो मुझे पर विश्वास करोगे तो जो काम मैं करता हूं वो तुम भी करोगे एमेन हम इस वचन पर विश्वास ही नहीं कर रहे हैं कि यह मेरे लिए तुम कौन है अललिया पड़ो मैं तुम से सच सच दो बार उसने कहा है truly truly मैं तुम से सच सच कहता हूं जो मुझे पर विश्वास करेगा जो काम मैं करता हूं उससे बड़े काम करेगा क्यूं नहीं कर पा रहे हैं आब क्योंकि आप उसकी आत्मा की अगवाई में नहीं चल रहे हैं पवित्रात्मा तो आपके अंदर है लेकिन आप शरीर के अनुसरार चल रहे हैं पवित्रात्मा को आपने साइड में रख दिया है संडे के संडे यूज़ करने के लिए बस प्रविदरात्मा आप बैठो बाद में आपको यूस करेंगे इसलिए आप नहीं कर पारें आप फस्ट सेकेंड से उपर ही नहीं जा पारें आप सहमत हैं कि हाँ साब इशु के हम इश्वास करते हैं कि अनंद चिकाल का जीवन मेरा है बस यहीं तक आप सीमित है इसलिए आपके हिर्दय से सोते नहीं फूट रहे हैं इसलिए जब आप जाते हैं तो आप में इशु नहीं दिख रहा है सोते कब फूटेंगे जहां पत्रस चलता था उसकी परचाई से लोग चंगे होते थे पौल उसने मुर्दों को जिन्दा किया क्योंकि वो विश्वास करता था कि उसके अंदर उसकी आत्मा है क्यों? क्योंकि उसने उसी की आत्मा को रखा और किसी आत्मा को आने नहीं दिया हम लोग प्रभू में आने के बाद और आत्माओं को आने देते हैं, आओ भईया, आजाओ घमन की आत्मा, स्वार्थ की आत्मा, पैसे की आत्मा आओ, मान अभिमान की आत्मा, आओ, आओ मेरे संग आजाओ, दोस्तों की रिष्टेदारों की आत्मा, इसलिए आप इस आत्मा को, कब आप इश्यूमसी से बड़े काम करेंगे जब आप इस आत्मा के द्वारा वो क्या कहता है तुम मुझे ढूदोगे और पाओगे भी क्योंकि तुम संपूर मन से ढूदोगे हमें कुछ नहीं करना कैसे ढूदना है संपूर मन से उसको वो कहीं चुपा हुआ है क्या परमेशन कहीं चुपा हुआ है जो आप उसे ढूड़नेंगे है नहीं ना कैसे ढूड़नेंगे उसके आत्मा जो उसने दी है न उसकी आवास सुनने की कोशिश करिए उसके अनुसार काम करिए जो वो कहता है अपने आप अप परभू के पास पहुर्च जाएंगे उसके पास क्योंकि आत्मा जो है वह गुल बातों को डूढता है पहला कुरूंधिन पहला कुरूंधिन दोका दोका 20 परंतु परमेश्यों ने उनको अपने आत्मा की दवारा हम पर प्रकट किया क्योंकि आत्मा सब बाते वरन परमेशर की गूड बाते भी जाचता है आपको जो आत्मा दी है वो परमेशर की गूड बातों को भी खोशता है अगर आप उसकी आत्मा के दोरा काम करेंगे ना उसकी अगवाई में करेंगे उसकी आत्मा के द्वारा ही आप अपने जीवन को बिताएंगे ना तो आप परमेशर की गूल बातों को खुछकर आपको बताएगा कि और तब आप इस्वाप उसे बड़े-बड़े काम कर पाएंगे के इस सब किसके हाथ में है न बड़े काम करना किसकी हाथ में आपके हाथ में किसके हाथ में किसके हाथ में एमेन तो क्या लिखा यहाँ पर क्योंकि हम विश्वास की कमी है इसलिए हमारी प्रातनाई पूरी नहीं हो बाती नवा हमारे हिर्दे में हम अपने हिर्दे में मूर्तियों को रखते है इसलिए हमारी प्राथना पूरी नहीं होती हमारी मूर्थी कौन है जो परमेशर से ज्यादा जिसको हम पूछते हैं परमेशर से ज्यादा हम जिसको एहमियत देते हैं वो मूर्थी है अगर आपकी नौकरी आपको परमेशर की परमेशर से ज्यादा अपनी नौकरी को एहमियत देते हैं तो आपके लिए मूर्थी है अगर आपको कोई स्वाध है कि सब मीठे के विना मैं जी नहीं सकता हूं वो मूर्थी है चावल के विना नहीं खा सकता हूं चावल मूर्थी है आपके लिए जो आपके जीवन में परमेश्व से ज्यादा importance रखता है वो मूर्ति है आपका धंदा, आपका काम आपके दोस, आपकी girlfriend अगर परमिश्य से ज़्यादा important है तो वो आपके लिए मूर्ति है इसलिए आपकी प्रात्राइं पूरी नहीं हो रही है तो अपनी मूर्तियों को निका लिए अगर आपकी प्रात्राइं पूरी हो और आप परमिश्य के करीब है अपने मूर्तियों को निका लिए मैं यह नहीं करूँ प्यार मत करिए मैं यह नहीं करूँ दोस्ती मत ने भाई लेकिन उसको मूर्ति मत बनाईए उसको मूर्ति मत बनाईए काम करिये मूर्टी नहीं है पहले प्रभू है बाद में मेरा काम है अगर आपका यह अच्छी जूट नहीं है कि पहले प्रभू है और बाद में काम है और पहले काम है फिर बाद में प्रभू है तो आप संकट में हैं आप आज नहीं तो कल चल जाएंगे पीछे, आराम से शेतान आपको आराम से पीछे लेके जाएगा अलेलुया तो जब हम अपनी मूर्तियों को रखते हैं तो हमारी प्रात्राओं को पूरा नहीं होते देखते हैं अलेलुया नहीं है बीबी कुछ कहती है पती कुछ कहता है बच्चे कुछ कहते हैं पत्नी की सोच अलग है पती की सोच अलग है बच्चों की सोच अलग है घर में शांती नहीं है और घर में जब शांती नहीं है तो आपकी प्रात्नाएं वहां तक नहीं पहुंचती है प्रात्नाएं आपके घर की तब पहुंचेंगी जब आपके घर में एक मन, एक द्रश्ची कौन हो, एक मन के साथ, आपकी शान्ती बनी दे, हलो आपके घर में आशांती है इसलिए आपकी प्रात्राय प्रमिश्र तक नहीं पहुंचती है इसलिए अपने घर की शांती को बनाइए जब तक आपके घर में शांती नहीं होगी आप परमिश्र को नहीं पा सकते दूसरों के लिए जीना शुरू करिए क्यों आपके घर में शांती नहीं है क्योंकि आप अपने लिए ही जी रहे है मैं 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 आपके मन में दूसरों के लिए बोजी नहीं है परमिश्रा के राज्य के लिए बोजी नहीं है स्वार्थ स्वार्थ पत्नी का अलग स्वार्थ, पती का अलग स्वार्थ, बच्चों का अलग स्वार्थ अशांती है आपके घर में इसलिए आपकी प्रात्ना पूरी नहीं हो नहीं है हालिलुया परमेशर चाहता है आपकी प्रात्ना पूरी हो इसलिए वो कहता है मैं शान्ति का राजकुमार हूँ और अपनी शान्ति तुम्हें दिये जाता हूँ 14 का 27 यहनन 14 का 27 जॉन 14 27 मैं अपनी शान्ति तुम्हें दिये जाता हूँ Hallelujah Praise the Lord हम जब सूसमाचार सुनाने के लिए जाते हैं तब भी हमारे मन में शान्ति नहीं होती है Romans 1 का 16 तरह पढ़िए Romans 1 16 17 जली पढ़िए क्योंकि मैं सूसमाचार से नहीं लज जाता इसलिए कि वहरीक मिश्वास करने वाले के लिए पहले तो यहूदी फिर युनानी के लिए उड़ार के निमित परमेश्त की सामर्थ है परमेश्वर की सामर्थ है ज्यां सुनवोजिए सूसमाचार क्या है जोड से बुले परमिशर की सूर समचार क्या है अगर आप सूर समचार को एक मैसिज समझते हैं कि आओ हम सूर समचार सुनाने चले हैं और आप मैसिज लेके जा रहे हैं कि इशुमस की मरा मर की जिन्दा हुआ बेहन आप हमारे चार्श में आईए अगर आप मैसेश लेके जा रहे हैं तो आप आत्माओं को नहीं जीत पाएंगे आप आत्माओं को नहीं जीत पाएंगे क्यों नहीं आत्माओं आ रही हैं क्योंकि आप उनको मैसेश सुना रहे हैं परमेश्वर का सामर्थ है सूसमाचार और वो सामर्थ दूसरे के अंदर क्यों नहीं काम कर रहा है क्योंकि वो सामर्थ आपके अंदर नहीं है आप जब सूसमाचार बोल रहे हैं तो आपके अंदर सूसमाचार जीवित नहीं है उस भाई उस बेहन को आपके अदर सुसमाचार नहीं दिख रहा है अगर मैं आपसे और जूट मत बोलो धोका मत दो वैविशार मत करो और मैं जूट बोलूँगा वैविशार करूँगा धोका नहीं दूंगा तो आप के उपर मेरे वचन काम नहीं करेंगे हेलो आप समझ रहे हैं अगर मैं आपसे बोलता हो जूट मत बोलो तो पहले मुझे जूट नहीं बोलना है मुझे वो जीवन जीना जो मैं चाहता हूं इशुमसी नहीं वो जीवन जी आ इसलिए उसने कहा कि पवित्र जीवन लेके चलिए सूसमाचार कोई मजाख नहीं है सूसमाचार कोई ड्यूटी नहीं है क्या चलो इस यहां चलते हैं ओके दो इधर दो उधर बाकी मेरे पीछे यह सूसमाचार नहीं है क्योंकि आपका जीवन प्रात्रा का नहीं है इसलिए सामर्थ नहीं उतर रहा है आप हर चीज को ड्यूटी समझ रहे हैं चर्चाना ड्यूटी है प्रात्रा करना ड्यूटी है एक अध्याय पढ़ना ड्यूटी है इसलिए वचन आपके अंदर काम नहीं कर रहा है आपके अंदर बोश नहीं है कि इस वचन को मेरे जीवन में उतरने दो प्रभु मैं ही जो पढ़ रहा हूं वह वैसा बन जाओं हलो दाल क्यों परमेश्र का मित्रु था क्योंकि वह वैसा बोश रखता था जब तक आप वचन को मनन करने के लिए वचन को अपने जीवन में उतारने के लिए आपके अंदर बोश नहीं होगा जब तक आप डूटी करते रहेंगे तब तक परमेश्र का सामरत नहीं उतरेगा आज मैंने चार चप्टर पर लिए पांच चप्टर कोई फाइदा रहें जब तक वह वचन आपके अंदर काम ना करें अलेलुया भैंस को जुगाली करते हूं देखा किसी ने मैं इस जुगाली करते हूं जाती हूं वह खालती है एक बार में और फिर बैठ कर यह एक मसी का काम होना चाहिए कि आपने वचन पढ़ लिए फिर आप बैठ गए और आप उस वचन को जुगाली कर रहे हैं मानन कर रहे हैं एक घंटा दो घंटा तीन घंटा चार घंटा उसी को कर रहे मां तो वह खाना पचेगा पिर वह खाना आपके जीवन में सामर्त लेकर आएगा फिर जब आप जाएंगे सूर्स अमचार के लिए वह सामर्त सामने पर प्रकट होगा अलेलिया एमेन तो दस कारण कौन से हैं एक बार मैं दुबारा पड़ता हूँ जो हम चाहते हैं उसे मांगने के वज़ाए संगर्ष करते हैं दूसरा हम स्वार्थ की भावलाओं से प्रात्रा करते हैं इसलिए हमारी प्रात्रा सुने नहीं जाती हैं दीसरा हम पाप में लिप्त रहते हुए मांगते हैं इसलिए हमारी प्रात्रा सुने नहीं जाती चौथा हम निर्धन की चीक के लिए बहरे बनते हैं इसलिए हमारी प्रात्रा सुने नहीं जाती पास्वा परमेश्र के पवित्र जनों का विरोथ करते हैं इसलिए हमारी प्रातना सुनेनी disciplines. चछटा हम परमेश्र के नियमों को जानते हुए उसकी अवग्या करते हैं इसलिए हमारी प्रातना सुनेनी जाती और दस्वा हमारे घरों में अशान्ती है इसलिए हमारी प्रात्रा सुनी नहीं जाती इन दर्श पॉइंट्स को अपने जीवन से निकाली है और प्रात्रा करी है कि मैं चैलेंज करता हूं कि आपकी हर प्रात्रा का जवाब मिलेगा आपको आपकी हर प्रात्रा का जवाब मिलेगा अगर इन दस पॉइंट्स को आप निकाल देंगे मैं आपका जीवन बदल जाएगा आपका जीवन बदल जाएगा आप जो मांगेंगे प्रकट होगा इन चीजों के यह जो दस कारण हैं इनको अपने जीवन से निकालेगे अलेलिया कितने को आशीश मिला है कितने लोग आज से विश्वास करते हैं कि यह दस कारण मेरे जीवन में नहीं होंगे कितने लोग बाठावांते हैं कि यह दस कारण अब मेरे जीवन में नहीं होंगे कितने विश्वास करते हैं कि मेरी प्रात्रा सुनी जाएगी यह आ आप के ऊपर है प्रात्रा का सुना जाना अब पर्मेशर को ऊपर नहीं है Bible क्या कहती है 10 points क्या कहते है It's all depend on you अभी आपके उपर है ये अगर आपकी प्रात्रा नहीं सुनी जा रही है तो इन 10 points को देखिए कि 10 points तो मेरे जीवन में नहीं है Amen अगर ये 10 points है तो अपने आपको जाचिए अपना निया करिए Hallelujah Amen Praise the Lord मैं सच कहा रहूँ मेरी बहन अन्तिम समय है मैं चाहता हूँ Bible चाहती है Parmishwar चाहते है कि आपकी हर प्रात्रा पूरी हो Parmishwar आपकी हर प्रात्रा का जवाब देना चाहते है लेकिन because आपके जीवन में ये कारण है आपके जीवन में ये चीजे हैं इसकी वज़े से आपकी प्राथना का जवाब नहीं मिल पा रहा है Praise the Lord अपने आपको जाचिए प्रभू आपको आशीर से आए अंते प्राथना करते हैं धन्यवाद देते हैं पिता परमेशर आपकी किरपा जशी हम पर है यह जो दस कारण है परमेशर इनके जीवन में परमेशर काम करिये और इनको परमेशर बुद्धी दीजिए और इनके अंदर बोश पैदा करिये ताकि यह दस कारण इनके जीवन से निकले और इनकी हर प्राथना का जवाब इनको मिले परमेशर देखने वालों के लिए आशीश और सुख मांगता हूं, चंगाई मांगता हूं इश्व मसी के नाम से मांगता हूं, प्राथना आपने सुनी को भूल की, Amen, Amen, Amen